फ्रेंड गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सत श्री अकाल दोस्तों। आज मैं फिर लेकर आया हूँ आपके लिए एक छोटा सा प्रोग्राम प्रोग्राम आप छोटी सी ट्रेनिंग कह लो, Tutorial वीडियो कह लो, तो इससे आपको बेनिफिट होने वाला है कि जो आपने वीडियो पब्लिश करते हो उस पर यदि ये छोटा सा काम करोगे तो आपको डेफिनेटली बेनिफिट मिलने वाला है, उस पर व्यूज़ आएंगे और आपके चैनल पे ट्रैफिक भी बढ़ सकता है। तो ये कौन कौन से कार्य हैं ये आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अपने डेस्कटॉप के स्क्रीन के ऊपर, जिस पे मैं आपको अच्छे से समझा सकता हूं कि ये काम कैसे करना है। सो फ्रेंड, चलिए हम डिस्कस करते हैं how to add tag in description and tag section. So हमने YouTube studio पे जाना है, तो YouTube studio पे क्लिक करते हैं तो ये वाला जो पेज है खुल जाता है। इस पे फर्दर हमने वीडियो सेक्शन में जाना है। तो भाई अब इसी पे हमें प्यार मोहब्बत बढ़ाना पड़ेगा YouTube studio बेटा से, क्योंकि क्रिएटर स्टूडियो क्लासिक जो है बहुत जल्द यहाँ से अलविदा कहने वाला है। YouTube ने ये पहले ही बोल रखा है। तो जब हम वीडियो सेक्शन में क्लिक करते हैं, एक हमने वीडियो सेलेक्ट कर लिया जिस पे हम ये पाँच छः काम करेंगे। टैग डालेंगे, डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड डालना है, और एंड स्क्रीन है, एंड स्क्रीन थंबनेल कैसे लगानी है, एंड स्क्रीन के साथ साथ कार्ड कैसे डालने हैं, और वीडियो हम प्लेलिस्ट में कैसे डालते हैं। तो चलिए फ्रेंड, पहले हम कीवर्ड ढूंढते हैं। अब मैंने गूगल सर्च पे गया और वहाँ पे अपना टॉपिक लिखा जो वीडियो में मैंने किया है, एयर पोल्यूशन लिखा। तो जो पुल डाउन मेनू में जो खुल जाते हैं कीवर्ड, वो सर्च लिस्ट के एंड पेज में आप कॉपी कर सकते हो। अब कॉपी करके मैंने इसको वन नोट में पेस्ट कर लिया और यहाँ से वन बाय वन कॉपी करके मैं इसको जो डिस्क्रिप्शन है उसमें मैं इसको ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ से एक मैंने जो कीवर्ड है वो कॉपी किया और जो वीडियो सेक्शन खोला हुआ है हमने तो उसमें मैंने इसको पेस्ट कर देना है।
तो ये जो कीवर्ड हैं ये आपका जो वीडियो है उसको सर्च को, जब कोई भी YouTube पे सर्च होती है इस टॉपिक की, तो ये कहीं ना कहीं वो YouTube और गूगल सर्च पे हमारा जो वीडियो है वो, क्योंकि जो लॉगरिथम है, जो सर्च का YouTube का और गूगल सर्च का जो लॉगरिथम है और कैसे काम करता है, तो वो यहाँ से कीवर्ड के हिसाब से जो भी कंटेंट है उसको उठा के डिस्प्ले कर देता है। तो रेटिंग के हिसाब से, कीवर्ड के हिसाब से हमारा जो वीडियो है वो भी कहीं ना कहीं डिस्प्ले होगा। तो वो था गूगल सर्च पे। अब YouTube search bar में भी आप ये जो टॉपिक है इसको आप लिखते हो तो नीचे पुल डाउन मेनू में ये सारे जो कीवर्ड हैं ये खुल जाते हैं, इसको आप कॉपी कर सकते हो। वीडियो को लास्ट में मैं ये भी बताऊंगा कि इसको प्रिंट स्क्रीन करके आप टेक्स्ट में कैसे कॉपी कर सकते हो, वो लास्ट में छोटा सा मैं वीडियो बना के आपको बताऊंगा। तो जो ये कॉपी किया हमने वो यहाँ पे टैग कॉलम में हमने ये मैंने सारे जो टैग हैं वो डाल रखे हैं। तो वो अभी जो हमने YouTube search bar में पुल डाउन मेनू में जितने भी कीवर्ड नज़र आ रहे थे वो मैंने यहाँ पे कॉपी करके यहाँ पे डाल दिया। तो ये एक मैं आपको बता देता हूँ, कॉपी करके कॉपी और वहाँ पे हमने पेस्ट कर देना है। तो सबसे पहले करने वाला काम यही है, जब भी आप वीडियो पब्लिश करते हो YouTube के ऊपर, जो ट्रैफिक आनी है आपके चैनल के ऊपर, आपके वीडियो की जो भी ट्रैफिक आनी है वो यहीं से आनी है। यदि आपने जितने भी टैग आप कहीं कहीं से ढूंढ के इस पे डाल देने हैं, मैं गारंटी नहीं लेता कि जो अभी हमने टैग डाले हैं इससे आपके चैनल पे वायरल हो जाएगा वीडियो, नहीं, लेकिन जब भी इस कीवर्ड के सर्च होगी तो डेफिनेटली आपका जो वीडियो है वो YouTube और गूगल सर्च पे वो डिस्प्ले होगा। अब बात करते हैं, अब डिस्प्ले होगा तो देखेगा कौन? आपको क्या करना पड़ेगा, आपकी जो थंबनेल है उसको आप थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाओ, सो that वो आ, जो व्यूअर है, जो विजिटर है, जो ढूंढ रहा है, तो आपकी थंबनेल देख के तो वो कहीं ना कहीं वो क्लिक कर देता है उसके ऊपर। आपका कंटेंट अच्छा है, जो आ, क्या बोलते हैं उसको, जो थंबनेल अच्छी बना रखी है आपने, तो डेफिनेटली आपके चैनल पे जो वीडियो पब्लिश है उस पर व्यू आना शुरू हो जाएगा। तो ये दो काम हमने कर लिए हैं, तीन काम कर लिए सॉरी। तो उसमें अब हम आगे चलते हैं। इसके अलावा एंड स्क्रीन है, कार्ड है और प्लेलिस्ट है। तो ये तभी काम करते हैं यदि आपके चैनल पे विजिटर आ जाता है। तो सबसे पहले हम कार्ड डालेंगे। कार्ड का ये है कि आप वीडियो में जो भी विजिटर आया आपके चैनल के ऊपर वीडियो देख रहा है, तो वो उस वीडियो के दौरान ये कार्ड जो हैं डिस्प्ले होते रहते हैं।
तो ये जैसे ये बटन नज़र आ रहा है जो मैं इधर उधर स्क्रॉल कर रहा हूँ, तो ये ऊपर जो उसकी टाइमलाइन है ना, इसको आप ऐसे स्क्रॉल करके उसकी टाइमलाइन सेट कर सकते हो। तो कार्ड आपको जो लिमिट मिलती है, हमारे अपने पास चार ऑप्शन होती हैं। चार में से मैं जो वीडियो और प्लेलिस्ट आप कार्ड डाल सकते हो। तो एक मैं कॉपी करके यहाँ पे एक मैं करके बता देता हूँ आपको, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हो। तो यहाँ पे अपलोड है और प्लेलिस्ट है। आपको जैसे भी ठीक लगता है, जो आप प्रमोट करना चाहते हो, तो वो आप वहाँ पे पांच कार्ड जो है डिस्प्ले कर सकते हो। कोई भी विजिटर आएगा, वीडियो देख रहा है, यदि आप बीच बीच में वो उसको ऑप्शन दोगे कि भाई ये वाला वीडियो हमारा देख लो, तो उसको टॉपिक अच्छा लगेगा और जो वीडियो का जो टाइटल है यदि वो अट्रैक्टिव होगा तो वो उस वीडियो से डाइवर्ट होकर दूसरे पे चला जाएगा। तो ऐसे करके वो जो कोई भी विजिटर आता है आपके चैनल के ऊपर चार पांच वीडियो देख के जाए। और जा दूसरा बात करें कि यदि आपके चैनल के ऊपर कोई भी विजिटर आ गया तो वो आपके चैनल के सारे वीडियो देख के जाए। तो नेक्स्ट है एंड स्क्रीन। जो एंड स्क्रीन कब काम करती है, कोई भी वीडियो आपका लास्ट तक देखता है तो लास्ट में हम अपने वीडियो प्रमोट करेंगे। इसमें आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी चार जो विंडोज़ हैं एंड स्क्रीन की वो मैंने फिल कर रखी हैं। तो एक मैं आपको करके दिखा देता हूँ, एक डिलीट करके ऐसे ऐड एलिमेंट करोगे तो हमारे पास चार ऑप्शन खुलती हैं। ये चार ऑप्शन हैं हमारे पास। इसमें आप फर्दर तीन ऑप्शन मिलती हैं हमें। इसमें से आप रिसेंट वीडियो डाला है उसको कर देते हो, जो बेस्ट व्यू व्यू वाला वीडियो है वो कर सकते हो, जो चूज भी कर सकते हो लिस्ट के हिसाब से। इसमें भी आपके पास जैसे कार्ड में दो ऑप्शन है, वैसे ही आपके पास फर्दर इसमें जो थर्ड ऑप्शन है इसमें फर्दर दो ऑप्शन मिलती हैं आपको, अपलोड या प्ले लिस्ट आप डाल सकते हो। तो ये इतना सा काम अभी इसको हमने सेव कर देना है। तो ऐसे ही अपनी मर्जी के आप जो भी आपको अच्छा लगता है वो आप इसमें आप वीडियो प्रमोट कर सकते हो। तो अब हम बात करेंगे कि प्लेलिस्ट कैसे डालना है। जब प्लेलिस्ट पे क्लिक करते हो तो जैसे ये मेनू खुला है, इसमें सारी मैंने ये ऑलरेडी प्लेलिस्टें डाल रखी हैं।
अब करना सिंपल ये है कि जो वीडियो सेक्शन खोला हुआ है ये वीडियो आप एक प्लेलिस्ट में भी डाल सकते हो, सारी में भी डाल सकते हो। यदि कोई आपकी प्लेलिस्ट नहीं बनी हुई तो क्रिएट करने में चुटकी एक मिनट लगता है, एक सेकंड लगता है इसको बनाने में। जैसे मैंने ए बी सी अभी बनाई है प्लेलिस्ट, अब उसमें डाल दो भाई आप। सो फ्रेंड, ये बहुत इंपॉर्टेंट काम थे जो हमने आज सीखे हैं। जब भी आपने वीडियो डालना है तो ये पाँच छः काम जो है ना आपने ज़रूर करने हैं। इससे आपके चैनल पे ट्रैफिक बढ़ सकता है और आपके वीडियो जो है चैनल पे डाला हुआ उसकी जो रेटिंग है वो इन्हांस हो सकती है और आपके चैनल पे व्यूज़ आ सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी एक्टिविटीज़ करके आपने सेव करना नहीं भूलना, सो that वो एक्टिवेट हो जाए। सो, चलिए फ्रेंड्स, हम बात करते हैं कॉपी जो YouTube search bar से हमने टैग कैसे कॉपी करने हैं। तो हमने करना क्या है, जैसे YouTube search bar पे मैं ये टाइप करता हूँ तो जो नीचे पुल डाउन मेनू खुल गया है। अब इसको मैंने प्रिंट स्क्रीन करना है। प्रिंट स्क्रीन करके फिर मैंने जो पेंट है, पेंट ब्रश जो होता है उस पर मैं इसको पेस्ट कर दूंगा। प्रिंट स्क्रीन किया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ये विंडो यहाँ पे कॉपी हो गई है। अब इसको मैं सेलेक्ट करूँगा एरिया को, सेलेक्ट करके मैंने वन नोट पे जाना है, कॉपी किया यहाँ से और मैंने ऑलरेडी वन नोट खोल रखा है तो वन नोट में इसको पेस्ट कर देना है। अब मैं यहाँ पे पेस्ट कर दिया तो फर्दर यहाँ पे वन नोट में एक ऑप्शन है, जब इसको राइट राइट हैंड क्लिक करते हो कॉपी टेक्स्ट फ्रॉम पिक्चर, तो दोबारा मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो जो ये पिक्चर में है अभी वे अभी ये टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया। तो ये जो टैग है इसको हम यूज़ कर सकते हैं टैग लिस्ट में डालने के लिए। मुझे लग रहा है दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा। सो आज के लिए फ्रेंड जितना ही, फिर मिलेंगे विद ए न्यू टॉपिक। तब तक दियो इजाज़त, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब।
Renterforest dot com.